हेलो एव्रीवन, कुकिंग विद नर्गिस में आजम बनाने जा रहे हैं मटन रान तो ये मैंने कभी करीब सवा के लोग की रान हैं, ये मैंने रान ले लिए अच्छे से वाश कर लिया है और इसको ड्राइ भी कर लिया है, अब इसमें हम स्लिट लगाते हैं छोड़ी थोड़ी दूर पर स्लिट लगाते हैं, देखिए इस तरीके से आप ध्यान से लगाएगा कि हाथ वाद भी न कट जाए, कई बार छोड़ी फिसल जाती है और हाथ कट जाता है तो ये थोड़ी थोड़ी दूर पर हमने स्लिट लगाए हैं और आप इन इसी तरीके से दोनों तरफ ही लगाएंगे इसमें ताकि इसमें मसाला बहुत अच्छे से बैठ जाए तो देखिए बहुत अच्छे से पूरी लग तक हमने लगा दी हैं और अच्छे गहरे-गहरे कट लगाएं, जितने गहरे कट लगेंगे उतना ही जाद है हमारा जो यह है लैग है, वो रान है, वो जूसी बनेगी, अब देखी दूसरे साइड भी लगाए दे रहे हैं, आप अपनी पसंद का लंबा एक करके और छोटे-छोटे कट भी लगा सक अब हमने एक बरतन लिया है, और इसमें हम एक मसाला तयार कर रहे हैं, हमने पपाया पेस्ट भी नहीं डाला है, और नाई हमने इसमें सिरका डाला है, वाइड विनेगर डाल सकते हैं आप, अगर आपके पास नीबू ना हो, तो हमने दो चम्मच डाला रसना द्रका एक चम्मच सौंफ का पॉडर, एक चम्मच हल्दी डाली है हमने, हम बहुत ही बेसिक से मसाले डाल रहे हैं, बहुत जादे तेज मसाले नहीं डाल रहे हैं इसमें, ताकि बच्चे बड़े सब खा सकें, यह थोड़ा सा जीरे का पॉडर डाला है, भुनेवी जीरे का सकते हैं, यह मैंने डाला है चाट मसाला, आप अपनी पसंद का कोई भी मसाले इसमें मिक्स कर सकते हैं, मैंने तो बहुत बेसिक से मसाले थे, यह मैं डाल रहे हूं काली मिर्च, एक आपको आइडिया दे रहे हूं, बाकि आप अपनी पसंद से कोई भी मसाले और डाल सकते यह थोड़ा सा मैंने हलका सा इसमें और चाट मसाला डाला है, थोड़ा चाट मसाला मज़े पहले कम लगा था तो मैंने थोड़ा सा और डाल लिया है, अब मैं डाल रहे हूं दो नीबू का रस, तो बस सब रस डाले दे रहा है इसमें, अगर आपके पास नीबू नहों तो आ इतनी बड़ी लएग ए सवाडेड किलोगी तो उसमें आप दो स्पून डाल सकते हैं विनेगर अब देखिया हमारा एक उसका गया है भी अब दूसरे का नीबू का भी रसिस में डाल रहे हैं देकिंगे हर घर में तो भट्टी भी नहीं होती है हर घर में तो कोई पूरा इंतजाम नहीं होता है लेकिन अगर इंसान का दिल है न कुछ खाने का तो मन नहीं मारना चाहिए अपने मन को कोई दिल कर रहा है जिस चीज का तो इंसान अपने घर में कम पैसो में अब देखिया इसमें थोड़ा सा ये कुटा हुआ धनिया मोटा था, वो डाला है, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है, इसमें थोड़ा सा ओयल डाला है, जिससे बहुत ही जूसी बनेगा, अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, हातों की मदद से, मैंने थोड़ा सा फूट कलर भी सुरी मैं भूल गई थी, अब मैंने थोड़ा सा इसमें food color sprinkle किया है, अगर आपको नहीं पसंद है तो आप इसको skip कर दे, अब इसको अच्छे से mix करे लेती हूं, बिल्कुर restaurant style एकदम से color बहुत अच्छा आएगा, देखिए अच्छे से सब मसालिय को हमने mix कर लिया है, जो का अच्छे से मसाज करनी है, अच्छे से मसाज करनी है, अंदर जितने भी हमने slit बनाए हैं, ये cut लगाए है, सब cut में मसाले को अच्छे से pour करना है, ताकि खाने में ये मज़ेदार लगे, और देखिए हमने इसको बूचर से, इसकी lag जो थी, उसको थोड़ा उपर से cut करा ल तो बहुत मुश्किल हो जाएगा, तो इसलिए देखिए मैंने बूचर से इस तरह से cut लगवा लिया था इसमें, और lag को इस तरह से fold हो गई है, अब देखिए अच्छे से हमारे पूरे रान पे हमने मसाला लगा दिया है, और इसको हम ढखके रख रहे हैं, पूरी रात के अगर आपके पास time नहीं है, तो आप 2 घंटे के रिब रख सकते हैं, लिकि मेरे पास time था, मैंने overnight इसको फ्रेज में वापस रख दिया था, तो आपकी मरजी पर depend करता आपके पास कितना time है, उसी हिसाब से आप 2 घंटे भी रख के बना सकते हैं, देखिए हमने निकाल लि और हम इसको बनाने वाले कूकर में, तो मेरे पास 5 लीटरा कूकर है, लेकि उसका थोड़ा मू छोटा है, और इसकी यह हड़ी अटक रही थी, तो मैंने यह बड़ा कूकर लिया है, और इसमें easy से यह चला गया है, हमने कूकर में इसको डाल दिया है, और देखिए गर्माई की तरफ लाते हैं इसको, कि थोड़ी हमारा कूकर गरम हो जा, तो हमारा कूकर गरम होने लगा है, देखिए इसमें कूकर गरम होने लगा है, और जो पानी हमने डाला था, वो जल गया है सारा पानी, तो आब इसमें हम एक गलास है, हमारे पास छोटा, उसमें हम आ कि इसको हम कुकर में गला रहे हैं हम एक सीटी लगाएंगे इसको फुल गैस पे और चालिस से पैतालिस मिनट रखेंगे हम सिम गैस पे तो क्योंकि यह बड़ा पीस है और रान थोड़ी सी सकत भी होती है तो रान को वैसे सॉफ्ट गोर्ष होता बक्रे का तो यह गल्ले में चालिस से पैतालिस हम बिल्कुल सिम गैस पे इसको कर देंगे तो हमने देखिए अच्छे से उसमें गर्माई आ गई है और जो पानी हमने डाला था वो भी जल गया है इसमें देखिए देखिए बहुत थोड़ा सा बस नीचे लगा हुआ है मसाला टाइप देखिए हमने आ आदा गलास पानी डाला एक गलास लिया था लेकिन आदा गलास हमने बचा लिया है अब बस इसमें धकन लगा रहे हैं इसमें स्टीम जल्दी बनेगी को हमने पहले से ही इसको गैस पे रखा हुआ था बस फ्रेंड मिलते हैं आप से एक सीटी हमारी फुल गैस पे आ कि इसमें इतना पानी है थोड़ा सा पानी है एक इसको हम फुल गैस पे इस पानी को ड्राई कर लेंगे बहुत जादा लैग को चलाएंगे नहीं थोड़ा हिला सकते हैं ताकि लैग जलना जाए यह जलना जाए इसलिए थोड़ा सा बस अब देखिए हमने इसको अच्छे से ड्राई कर लिया है और थोड़ा सा देर इसको रखते हैं बिल्कुल ड्राई हो गया है जो पानी था फुल गैस पे हमने इस पे ही डाल डालके पूरा कम कर दिया है देखिए कोई लगा भी नहीं ह और कोई पानी भी नहीं बचा है बहुत शानदार सा हमारा बिलकुल गल गया है देखिए इतना अच्छा कुकुआ है मटन हमारा कि बिलकुल बहुत सॉफ्ट मटन तयार हुआ है आप इसी तरीके से बना के देखे के देखिए हमने फॉक की मदस से इसको हटाया है बिलकुल द तो हमने जाली रוכी है। यह जाली तो सभी के घरों में होती है। तो मैंने वहां पे silver foil थी मेरे पास, वो मैंने लगा ली है, तो देखने में भी अच्छी लगेगी, और safety भी रहेगी, तो इसको हलकी gas पे, इसको smoky flavor देने के लिए, दोनों तरफ से अलट पलट के सेके लेते हैं, देखिए इसी तरीके से देखिए कितना अच्छे निशान आ कोई ले जलाओ, ये करो वो करो लेकि ये easy से है, और ये हर घर में सब कुछ available होता है, तो इस तरह से आप तयार करिए, अगर आपको मेरी recipe पसंद आती है, तो please मेरे चैनल को subscribe, like, share जरूर करिएगा, दौाओं में याद रखिएगा, और मुझे Instagram पे भी follow करिएगा, और इस देखिए, इसको सेखते सेखते ही है, बलब अब देखिए, लैग पे से जतने भी हड़ी नजर आ गई है, बिल्कुल, कि वो pieces इतने अच्छे गलके, और वो हटने शुरू हो गए, और देखिए, सर्फ कर रहे हैं, हमने salad लिया है, थोड़ा सा, प्यास, टमाटर, गाजर, स जरूर ट्राई करिएगा, और मुझे कमेंट्स करके जरूर बताईएगा, आप मुझे कहां से देख रहे हैं, और आपको मेरी recipe कैसी लगी, तो मिलते हैं, एक नई वीडियो के साथ, अल्ला हाफिज, देखिए, कितना soft हमारा mutton, बिल्कुल soft है, देखिए, बिल्कुल mom की त ENJOY!